हेलो दोस्तों, मैं विक्रांत आज बात करने वाला हूँ Revolt RV400 में मुझे 4 महीने में क्या क्या प्रॉब्लम्स आई है उसके बारे में। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो शुरू करते हैं। Revolt RV400 को चलाते हुए मुझे 4 महीने कंप्लीट हो गए हैं। इन 4 महीने में मुझे क्या क्या समस्या आई इस बाइक में वो सभी बताता हूँ डिटेल में आपको। इस बाइक की बात करें, ये बाइक लेने के बाद में अगर आप थोड़े से कीचड़ वगैरह में चलाते हो, जैसे पानी वाला एरिया है या फिर बारिश का टाइम है, तो आपको ये जो मडगार्ड है ये तो लगाना ही पड़ेगा। अगर ये नहीं लगाते हो तो आपको बाइक पे बहुत ही ज़्यादा गंदी हो जाती है, तो ये लगाना पड़ेगा। ये वाला जो एरिया है यहाँ पे बार बार बहुत ही ज़्यादा मिट्टी लगती है, क्योंकि ये वाला जो एरिया है यहाँ पे है, इसको काफ़ी ऊपर दिया गया हुआ है। ये थोड़ा सा नीचे होता है, यहाँ तक होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। इससे यहाँ क्या होता, गंदगी नहीं होती बार बार, क्योंकि ये थोड़ा सा पानी या कीचड़ में चलाते ही यहाँ गंदा हो जाता है। और इसके जो थोड़ा सा कवर लगाने का होता है वो भी नहीं मिल रहा, काफ़ी मैंने ट्राई किया था, जिससे थोड़ा कवर करने के बाद में यहाँ कीचड़ ना लगे। जब आप कई बार ऐसा भी होता है जब आप बाइक चला रहे हो और ट्रैफिक में अचानक ही आपकी बाइक है वो बंद हो जाती है, आपका जो डिस्प्ले है वो भी ऑफ हो जाता है, और आपका जो ये स्टार्ट बटन है इसकी जो लाइट है, इसकी लाइट भी है वो भी ऑफ हो जाती है बिल्कुल ही। ये वाली प्रॉब्लम है वो मेरे साथ 3 बार हो चुकी है। जब आप बीच ट्रैफिक में चला रहे हो और ऑटोमेटिक आपकी बाइक बंद हो जाए, उस समय आपकी जो MCB है उसे ऑफ करके वापस ऑन करोगे तो आपकी जो लाइट है वो वापस आ जाएगी। अब ये वाली समस्या क्यों हो रही है अब कंफर्म नहीं पता। ये वाला जो रिवोल्ट का लोगो है वो मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बताया होगा कि ये जल्दी से गिर जाता है, इसका ये काफ़ी मजबूती से नहीं लगाया हुआ होता। ये वाला जो लोगो है वो मेरा भी गिर गया था, मैंने दोबारा उसको चिपकाया है। ये बिल्कुल ही नॉर्मल तरीके से लगाया हुआ होता है, ये थोड़ी सी गर्मी आते ही निकल गया है। पर ये जब निकला मुझे पता चल गया कि मेरा गिर गया है, मैंने वापस उठा लिया। अगर ये मान लो आपको पता नहीं चले तो आपकी जो बाइक का यहाँ से लोगो है वो ख़राब हो जाएगा। मैंने इसे वापस लगा लिया है। अगर मान लो आपको ये बचाना है कि गिरे ना, तो इसके ऊपर लेमिनेशन करवा लेना या फिर इसके ऊपर साइड में टेप लगा लेना, जिससे आपका गिरे नहीं जल्दी से। गर्म होने के बाद में इसकी जो गम लगी हुई होती है, गोंद लगा हुआ होता है जो भी है इसका, वो निकल जाता है आसानी से। कुछ लोगों को क्या समस्या आती है, अब ये जो इसकी स्पीड वाला है, इसमें जो तार वाला आता है नॉर्मल बाइक में, पेट्रोल बाइक में आता है ना, वो वाला सिस्टम नहीं है। इसमें मैग्नेट वाला सिस्टम है, जिससे क्या होता है कि जब आप चलाते हो और थोड़ा सा मामूली सा लूज लगता है आपको, ये जब आप थोड़ी स्पीड में चलाते हो तो थोड़ा से हिलता रहता है। तो हिलने से क्या होगा कि जो आपकी स्पीड है वो एक्यूरेट नहीं चलती, मतलब ऊपर नीचे ऊपर नीचे बार बार होती रहती है, जिससे क्या होता है आपको बार बार झटके से महसूस होते हैं।
तो ये नॉर्मली आप सेकंड मोड या थर्ड मोड में चलाते हो उस टाइम ज़्यादा होता है, फर्स्ट मोड में चलाते हो उस टाइम कम होता है। जिसकी आदत क्या है रेगुलर चलाना, पेट्रोल बाइक चलाने की है, तो उसको ज़्यादा फील होता है। जब आप रेगुलर चलाओगे इस बाइक को तब आपकी जो नॉर्मली स्पीड पे है वो हाथ की जो है वो आदत सी हो जाएगी, इससे झटके कम महसूस होंगे। शुरुआत जब आप लेते हो उस समय ज़्यादा फील होता है, फिर बाद में कम होने लग जाता है। जैसे मुझे शुरुआत में मैंने भी ली थी, उस समय काफ़ी ज़्यादा झटके महसूस होते थे, आदत हो जाती है ना, उसके बाद में कम फील होता है। और बाकी जैसे चलाते टाइम आप ध्यान रखिए कि इसकी बजाय आप अंगुलियों को ऐसे रख के चलाओगे तो आपका जो झटका है वो कम लगेगा। अभी जो टेम्परेचर है वो हाई होते एक नई समस्या और आने लग गई। जब टेम्परेचर इसका 35 डिग्री से ऊपर चला जाता है उस समय है इसमें कुछ एरर भी आने लग गया। ये वाला यहाँ से लाइट ऑन हो जाती है, यहाँ वाला जो एरर है ये चालू हो जाता है। उसके बाद में क्या होता है कि आपकी स्पीड है वो डाउन हो जाती है। समस्या है वो 35 डिग्री के टेम्परेचर से ऊपर जाने के बाद में जब आप स्पीड करते हो उसमें आपको मामूली सा झटका सा फील होगा और आपकी स्पीड है वो बिल्कुल डाउन हो जाएगी उस समय। फिर जब आप वापस नॉर्मली चलाते हो ठीक हो जाती है। वो समस्या आने पर क्या ध्यान रखना है सारा अलग से वीडियो बनाऊंगा, उसमें देख लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें बता दूंगा मैं आपको सारी चीज़। इसकी एप्लीकेशन के बारे में बात करें तो इसकी एप्लीकेशन है वो बार बार लॉग आउट हो जाती है। कनेक्ट करते हो तो कनेक्ट नहीं होती जल्दी से, इसको बार बार बंद करना होता है, फिर चालू करोगे तो कनेक्ट होती है। कभी कभी GPS नहीं एक्टिवेट बताता है, उसकी कनेक्टिविटी है, कभी कभी डाटा अपडेट नहीं होता है। तो काफ़ी सारी समस्या हैं, उन्हें ठीक करना चाहिए कंपनी को। और जो मैंने काफ़ी पहले एक वीडियो बनाया था शुरुआत में, उस समय बताया था कि इसकी एप्लीकेशन में ही इमरजेंसी बाइक को चालू करने का बटन देना चाहिए। जो अपडेट वाला ऑप्शन दिखा रहे हैं प्ले स्टोर पे, उसमें बता रहे हैं कि जो ऑन ऑफ वाला बटन है वो एप्लीकेशन में दिया जा रहा है, पर अभी तक दिया नहीं है। ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, वो भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन रहेगा। एप्लीकेशन वाला ऑप्शन है स्टार्ट करने वाला, जल्दी से जल्दी देना चाहिए। और इसकी जो सीट वाली प्रॉब्लम है वो तो है ही कि आप लंबी दूरी के लिए चलाते हो तो काफ़ी समस्या आएगी आपको, सीट कंफर्टेबल नहीं है। जब आप लंबी दूरी के लिए बैठ के जाते हो तो आपको कंफर्टेबल बिल्कुल भी महसूस नहीं होता, बार बार आपको समस्या आती है। अगर इसकी सीट काफ़ी कंफर्टेबल बनाते तो काफ़ी अच्छा होता। इसकी सीट ज़्यादा दूरी के लिए नहीं है बिल्कुल भी। इसके पार्ट्स हैं वो काफ़ी कमज़ोर लगे मुझे, क्योंकि एक दिन किसी ने थोड़ा सा मामूली सी बाइक टच हो गई, टच होते ही ये वाला जो एरिया है वो ये वाला जाल लगा हुआ है वो काफ़ी मुड़ गया था, वापस मैंने सीधा किया इसको, तो मामूली से टच होते ही है वो मुड़ गया यार, काफ़ी कमज़ोर लगा मुझे। ये चार्जिंग पोर्ट है, इसका कवर दिया हुआ है, इसकी क्वालिटी है वो भी काफ़ी ख़राब है। ये लगभग लगभग 10-15 दिन चला होगा, उसके बाद में टूट गया ये। अब इसको ऐसे रखना पड़ता है, अलग रखना पड़ता है चार्जिंग के टाइम, और फिर याद करके इसके लगाना पड़ता है, क्योंकि पहले यहाँ से अटैच था तो ये लगा हुआ रहता था, तो ये टूट गया मेरा। इसका जो हॉर्न है वो मेरा ख़राब हो गया था पहले। अब मैंने जब सर्विस सेंटर में चेक करवाया तो इसकी जो वायरिंग है वो लूज हो गई थी, वो ठीक कर दिया गया। पहले जैसे मेरा हॉर्न चलाता था इस प्रकार की आवाज़ आने लगी थी, और अब जैसे बात करें अब आराम से अच्छी तरह ठीक हो गया।
और जो मेरे दोस्त हैं उनके पास भी यही बाइक है। अब उनकी बाइक में क्या क्या समस्या आई है वो भी बताता हूँ मैं आपको। जो नया वाला मॉडल है उसमें एक नया फंक्शन दिया हुआ था, जब बाइक को आप लॉक अनलॉक करते हैं उस समय जो इसके इंडिकेटर हैं वो ब्लिंक करते हैं और आपकी जो बीप की आवाज़ भी आती है। उसके बाद में ये समस्या आ रही है, कुछ लोगों को तो ये आती है कि आप बाइक को जब चार्जिंग लगाते हो तब इसके इंडिकेटर टोटली ऑन हो जाते हैं, बीप की आवाज़ आने लग जाती है। कुछ लोगों को जब आप बाइक को ऑफ कर देते हो तब इसके इंडिकेटर है वो ब्लिंक करते ही रहते हैं, ऑफ नहीं होते। कुछ लोगों को क्या आ रही है कि इसका जो मोबिलाइज़र है उसमें से आवाज़ आ रही है बीप की। जो मेरा वाला दोस्त था उसके मोबिलाइज़र है उसमें से बीप की आवाज़ आ रही थी, बहुत ज़्यादा बीप की आवाज़ आ रही थी, वो रुक ही नहीं रही थी। उसके लिए MCB को ही डाउन करना पड़ रहा था, उसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं था। उसके बाद में चेंज हो गया वो। बाकी बड़ी समस्या की बात करें तो बड़ी समस्या है इसकी चार्जर वाली। चार्जर अगर आपका ख़राब हो गया तो जल्दी से नहीं मिलेगा। जैसे मेरे फ्रेंड का ख़राब हो गया था चार्जर, उसे एक महीने का वेट करना पड़ा था। एक महीने के वेट के बाद ही चार्जर मिला था। बाकी नॉर्मली पार्ट्स हैं वो मिल जाते हैं। पहले काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थी पार्ट्स की, काफ़ी वेट करना पड़ता था। अभी नॉर्मली बात करें तो अभी लगभग लगभग मिल जाते हैं पार्ट्स। चार्जर है वो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है और चार्जर की ख़राब वाली प्रॉब्लम है वो भी काफ़ी लोगों को आ रही थी कि चार्जर ख़राब हो जाता है इसका। पहले वाला जो चार्जर था वो ज़्यादा ख़राब हो रहा था, अभी जो नया चार्जर आ रहा है वो कम ख़राब हो रहा है। एक प्रॉब्लम और आती है, अगर आप बाइक को रेगुलर नहीं चला रहे हो, आपने मान लो चार्ज किया, अभी फुल बैटरी चार्ज कर लिया आपने और आप 15 दिन के लिए नहीं चला रहे हो, 20 दिन के लिए नहीं चला रहे हो, तो उस समय आप ध्यान रखना कि जो आपकी बैटरी परसेंटेज है वो 100 दिखाएगी, पर 100% के हिसाब से चलेगी नहीं वो। अगर आप 20 दिन या 25 दिन रखते हो बैटरी को चार्ज करने के बाद में और चलाते नहीं हो, बैटरी आपको 100% दिखाएगी, वो 10% के बराबर भी काम करेगी ज़रूरी नहीं है। क्योंकि एक बार मेरे फ्रेंड ने उसकी बैटरी फुल चार्ज करके और महीने भर के लिए चलाई नहीं, और जब वो चलाने गया तो वो 5-7 किलोमीटर चल के बाइक बंद हो गई। उसकी जो बैटरी परसेंट दिखा रहा था उतना काम नहीं कर रहा था। जब भी आप बाइक को फुल चार्ज करके और 15-20 दिन या महीने भर के लिए नहीं चलाओ, उससे पहले एक बारी बाइक को फुल चार्ज दोबारा कर लें, या फिर बाइक को थोड़ा सा चला के वापस चार्ज कर लें, लंबी दूरी ना तय करें, क्योंकि बीच में ही बाइक कभी भी बंद हो सकती है। अभी तक मुझे और मेरे साथ वालों को यही समस्या आई है नॉर्मली, इसके अलावा तो ज़्यादा कोई बड़ी समस्या नहीं आई है। इस बाइक का जो एसेसरीज है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर आपको कुछ लेना हो तो आप जाके परचेज कर सकते हो। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।